महाकाली मित्रों, आशा करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल सही और स्वस्थ होंगे। तो आज आपको बहुत ही इजी और बहुत आसानी तरीके से आज आपको उतारा बताऊंगी। यदि किसी के घर में भूत प्रेत है, काला साया है, या तंत्र मंत्र करके टोना टोटका करके घर को बांध दिया, दुकान को बांध दिया, या आपको काला साया दिखाई देता है, या आप डर जाते हैं, या गर्भवती जो महिला होती है उनका गर्भपात हो जाता है, या किसी की संतान नहीं होती, या कोख बांध दी है, ऐसी कोई भी समस्या है, जैसे कि आपके ऊपर किसी ने जिन जिन्नाद कर दिया, भूत प्रेत कर दिया, या आपको कोई चुड़ैल लग गई, ऐसा कुछ भी है, या आपको किसी ने गंदी तरीके से खिला के और आपका वशीकरण कर दिया, तो आज इसी के ऊपर मैं आपको बहुत ही आसान सी विधि बताने वाली हूँ, जिससे कि आप किसी भी तरीके की समस्या से आप इससे छुटकारा पा सकते हैं। जैसे भूत प्रेत वशीकरण हो गया, जैसे कि मैंने ये सारी बातें बताई। तो मैं टाइम ना वेस्ट करते हुए अपनी वीडियो को आगे बढ़ाती हूँ। आपने करना क्या है कि एक नारियल लेना है, एक नारियल लेना है किसी भी शनिवार किसी भी मंगलवार के दिन नारियल एक लेना है और लेके आप रात्रि के समय जैसे खाना पीना खाते हैं और अपने रूम में सो जाते हैं। पर आप इस विधि को करने के लिए पति पत्नी को पता होना चाहिए, या आपके घर में कोई बड़ा है उसे पता होना चाहिए। यदि कोई भूत प्रेत से या काली शक्तियों से परेशान है या बहुत ज़्यादा बीमारी हो गई है और आपको पता भी नहीं चलता कि ऐसा घर में क्या हो रहा है, हमारे घर में काला साया कैसे हो गया, या सारी चीज़ों का नुकसान हो रहा है, आर्थिक परेशानियां चल रही हैं, पैसा नहीं आ रहा, धन लक्ष्मी नहीं रुक रही, वास्तु दोष है, ऐसा कुछ भी कोई भी परेशानी है, इन सब चीज़ों से छुटकारा होगा। घर में पता होना चाहिए। आप जैसे कि सोने लग जाए रात को, शुक्रवार की रात, मान लो आप शनिवार के दिन इस विधि को कर रहे हैं, आप शुक्रवार की रात को सोने लगें। एक दिन पहले शुक्रवार की रात को आप एक नारियल ला के रख लें और एक गुलाब का फूल ला के रख लें, और एक, एक हमें कपूर चाहिए और एक बताशा चाहिए, दो लौंग दो इलायची चाहिए। इतनी विधि चाहिए सारे सामान की। और साथ में माँ काली को चढ़ाने के लिए हमें नींबू की माला चाहिए, चाहे इक्कीस की हो, चाहे ग्यारह की हो, चाहे इक्यावन की हो, चाहे तो एक सौ आठ नींबुओं की माला होनी चाहिए। आपकी जितनी इच्छा करे आप उतनी घर में नींबू की माला बना के शुक्रवार की रात को ये सारी विधि की तैयारी करके रखें आप। और आप रात्रि के समय सो जाएं और उसके बाद आपने तीन बजे या ढाई बजे के करीब उठना है रात को। और सोते हुए इंसान जो इस परेशानी से परेशान है, जिसको भूत प्रेत है, काला साया है, वाश वशीकरण में बंधा हुआ है, जिसके ऊपर कोई भी वशीकरण टूट नहीं रहा, कट नहीं रहा, तब आपने उसके ऊपर इस नारियल को लेके सात वरी या नौ वरी माँ काली का नाम लेके उसको सोते हुए इंसान के ऊपर घुमा दें। सर के पास से शुरू करें, पाँव तक। आपने इसको अच्छे से घुमाना है, घुमा के और आप इस नारियल को बिल्कुल मेन गेट के बाहर इसको एक पन्नी में या किसी कपड़े में बांध के इसको टांग दें। घर के अंदर इसको नहीं रखना, रात्रि के समय ही। जो शनिवार की सुबह लग रही होती है ढाई बजे रात को, तीन बजे रात को आपने ऐसा करना है, क्योंकि मैं आपको आगे बताने वाली हूँ कि आपने करना क्या है। जैसे कि आप ये ढाई बजे रात को उतार के, उतारा करके और इस नारियल को बाहर रख देते हैं, उसके बाद आप नहा धो के बिल्कुल फ्रेश हो जाएं, उस व्यक्ति को भी फ्रेश कर लें नहला धुला के, जिसके ऊपर ये परेशानी है। उसके बाद आप तैयार हो जाएं। तैयार होने के बाद आपने करना क्या है, नींबू की माला जैसे तैयार है, फूल, गुलाब और बताशे, लौंग, इलायची, कपूर, ये सारी चीज़ें तैयार हैं। उसके बाद एक आप माँ काली के मंदिर जाएं, जो आपके पास पड़ता हो या दूर है, आपको जाना ज़रूर है। आपने वहीं पे इस नारियल को लेके जाना है। सुबह चार बजे जब सुबह माँ का पट खुले तभी आपने वहाँ पे पहुँच जाना है माँ के दर्शन के लिए। उसके बाद आप वहाँ पर जाएं और इस नारियल को माँ को अर्पण कर दें कि और आपने कहना क्या है अर्पण करते हुए कि माँ जो भी हमारे ऊपर काली शक्तियाँ हैं, टोना टोटका किया हुआ है या हमारे ऊपर वशीकरण किया है या हमारे घर को बांधा है, जो भी ऐसी समस्याएं हैं वो आप इस चीज़ को आप संभालें, आप देखें। ऐसा माँ से मनोकामना करते हुए इस नारियल को माँ के चरणों में चढ़ा दें। उसके बाद आपने हाथ में एक गुलाब लेना है, उसके ऊपर बताशा रखना है, एक कपूर रखना है, दो लौंग, दो इलायची। आपने ये रखते हुए माँ से मनोकामना करना है। जो भी आपके मन की इच्छा है, जो आपके घर में परेशानियाँ चल रही हैं, आर्थिक परेशानी, धन लक्ष्मी की परेशानी, या आपका दुकान रुक गया, घर रुक गया, कोई इंसान बहुत ज़्यादा बीमार है, या आपके घर में भूत प्रेत का साया है, काली शक्तियों का वास है, आपके घर में ऐसी कोई भी दिक्कत है जो कि आपके बच्चे की नौकरी नहीं लग रही, शादी नहीं हो रही, ऐसी कोई भी दिक्कत समस्या है और जो व्यक्ति इस चीज़ से परेशान है उसको भी आप लेके गए हैं, उसके हाथ पे एक गुलाब रख दें और ऐसी सारी चीज़ें रख दें। गुलाब के ऊपर जैसे बताशा, लौंग, कपूर और इलायची, आपने ये सारी चीज़ें उसको रखते हुए मनोकामना करते हुए माँ को ये अर्पण कर दें। आपने कपूर भी ऐसी अर्पण कर देना, उसको जलाना नहीं है। ये सारी चीज़ें, पांच चीज़ें होनी चाहिए हाथ में रख के मनोकामना करके माँ को चढ़ा दें। उसके बाद जो नींबू की माला है वो नींबू की माला भी आप माँ काली को चढ़ा दें। अगर पंडित जी मना करेंगे, वैसे मना नहीं करते, अगर आप मना भी करते तब भी आपने यही कहना है कि हमें किसी ने कहा है आप ये चढ़ा दें। माँ को आप जैसे ये सारी चीज़ें चढ़ा के आएंगे उसके बाद आप देखेंगे कि काली शक्तियों का वास आपके ऊपर, भूत प्रेत आपके ऊपर जो वशीकरण इतना खतरनाक तरीके से हुआ था जो कि काटने से कट नहीं रहा था, ऐसा कुछ भी होगा, आपके घर का वास्तु दोष, आपके घर में धन लक्ष्मी नहीं रुक रही, या आपके घर में कोई बीमारी आ गई है, जिन जिन्नात आ गया है, काली शक्तियों का वास है, आपके ऊपर कोई इंसान खेल रहा है, उस पर भूत प्रेत है, ऐसा कुछ भी होगा वो सब कुछ शांत हो जाएगा। आप वहाँ पे माँ के दर्शन करके वहाँ से आएँ और जब आप मनोकामना कर रही हों तब आपने माँ का बीज मंत्र करना है। 108 बारी वहाँ पे आप मनोकामना करने के बाद आप बैठ जाएं तसल्ली से माँ के सामने और उसके बाद बीज मंत्र करना है। मैं आपको बता देती हूँ क्या करना है। ओम ए ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। आपने माँ के बीज मंत्र का उच्चारण करना है 108 बारी करके वहाँ से माँ को मत्था टेक के और घर आएँ। उसके बाद आप देखेंगे कि माँ ने और सारी ऐसी शक्तियों को अपनी तरफ को खींच लिया और सारी चीज़ें हट गई। वास्तु दोष, भूत प्रेत, कले कलेश, बीमारियाँ, भूत प्रेत, वशीकरण जो कट नहीं रहा था, ऐसा कुछ भी जो दिक्कतें थी वो सारी दिक्कतें आपकी दूर हो जाएंगी। और ऐसा करने से सारा कितना भी गंदा भूत प्रेत हो, कितना भी ऐसा उतारा आप घर बैठे बिठाए कर सकते हैं। तो माँ काली को याद करते हुए इस वीडियो को मैं विराम देती हूँ अपनी वाणी को। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा और ये उतारा अच्छा लगा, तो अगर आप ऐसे परेशान हैं तो इस चीज़ को ज़रूर करें और उस व्यक्ति को छुटकारा दिलाए इस परेशानी से जो इस ऐसे घेरे में है बीमारियों के या काले साए में या भूत प्रेत पे या वशीकरण में। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना ज़्यादा से ज़्यादा और इस वीडियो को शेयर करना जो कि हर किसी का भला हो सके, और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो आप बताना मुझे, मैं और ऐसे वीडियो और ऐसे ही उतारे आपको वशीकरण के या भूत प्रेत के हर एक चीज़ के उतारे ज़रूर बताऊंगी कि कैसे आपने उतारा करना है घर बैठे बिठाए, और हर इंसान का फ़ायदा होगा और हर एक इंसान बिल्कुल ठीक रहेगा। और इन भूत प्रेत या ऐसी शक्तियों से, काली शक्तियों से आपका घर छुटकारा पाएगा, घर भी और इंसान भी। तो आपको वीडियो कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर देना। अगर अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में जय महाकाली ज़रूर लिख के जाना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। इससे मुझे ज़रूर पता चलेगा कि कितने व्यक्तियों का फ़ायदा हो रहा है। और माँ काली का नाम लिख के इसलिए कह रही हूँ क्योंकि माँ आप लोगों का बहुत ही भला करे और आपके काम बने और आपकी मनो इच्छाएं पूरी हों। तो आगे फिर मिलती हूँ एक नई जानकारी के साथ, एक नई वशीकरण के साथ और एक नए उतारे के साथ। तब तक के लिए जय महाकाली, जय माँ कामाख्या। अगर कोई दिक्कत परेशानी होती है तो स्क्रीन पे नंबर दिए हुए पे आप गुरु माँ से संपर्क कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। अगर आपकी और भी कोई समस्या है, हर एक समस्या का समाधान गुरु माँ जी के पास ज़रूर मिलेगा। आगे फिर मिलती हूँ। जय महाकाली, जय माँ कामाख्या।